बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सदगुरु महाराज। श्री जी जिस सैया पर लेटे हुए हैं उसमें एक बहुत ही कोमल गद्दा बिछा हुआ है, जिस पर एक कोमल और पतली नरम चादर है। सिर की तरफ कोमल गाल मसूरिये हैं। गाल मसूरिये किसे कहते हैं? जैसे आपने देखा होगा कि छोटे बच्चे या कई बार बड़े बच्चे भी अपने हाथ को ऐसे गाल के नीचे रख करके सोते हैं, जिससे कई बार क्या होता है, हाथ का जो रक्त प्रवाह है, ब्लड सर्कुलेशन है, वो रुक जाता है। अब सुंदर साथ ने देखा कि श्री जी को इतना भी कष्ट क्यों हो, इसीलिए छोटे छोटे तकिए जिसमें कोमल अच्छी गुणवत्ता के रुई भर करके गाल मसूरिये जिसे कहा जाता है, ऐसा बना करके उन्हें दिया है। कहते हैं ए जाने सैया दिल मरम, उसे क्यों रखा गया है? उसे रखे जाने के भाव को एक ब्रह्म सृष्टि का दिल ही समझता है। मैंने इसलिए पहले ही कहा कि सुंदर साथ की सेवा भावना को देखना जरूरी है। अब छोटे छोटे तकिए बना के रख दिए, वैसे देखने में लगेगा कौन सा बड़ा काम है, हम भी रख सकते हैं, पर वास्तविकता ये है कि हमें तो कहना पड़ता है ना किसी सेवा के लिए। श्री जी ने ये नहीं कहा कि मेरे लिए इस सेवा की आवश्यकता है। सुंदर साथ ने अपने तरफ से समझ करके जो चीजें कई बार हमें लगती है कि इसकी तो क्या आवश्यकता थी, ऐसी ऐसी भी सेवा सुंदर साथ ने की है। क्योंकि होता क्या है कि जब हम एक अपनापन का भाव लेते हैं कि ये हमारे अपने हैं, तो वहां हम किसी भी प्रकार की कमी रखने देना ही नहीं चाहते। जितना हमारा सामर्थ्य है हम अपने तरफ से पूरा करने की कोशिश करते हैं। सामान्य रूप में जैसे माता-पिता होते हैं, अपने बच्चों को वो सारी सुख सुविधाएं देना चाहते हैं जो वे बचपन में नहीं ले पाए थे। उनके मन में होता है कि हमने तो बचपन में बहुत तकलीफ देखी है, हम अपने बच्चों को वो तकलीफ नहीं देंगे, इसलिए छोटी-छोटी ज़रूरतों का भी ख्याल रखते हैं। अब सोचिए कि जो जागृत ब्रह्म सृष्टि हैं उनके हृदय में राज्य के लिए जो प्रेम है वह एक माता के हृदय में बच्चों के लिए जो ममता होती है उससे अनंत गुना अधिक है। तो सुंदर साथ किसी भी प्रकार की कमी नहीं रहने देना चाहते, तो ऐसी छोटी-छोटी सेवा का भी उन्होंने ख्याल रखा है। अब ऋतु के हिसाब से यदि गर्मी की ऋतु है तो ओढ़ने के लिए चादर, और यदि सर्दी की ऋतु है तो ओढ़ने के लिए रजाई की व्यवस्था होती है। श्री जी के पलंग पर चारों पायों पर लाल रंग के चमकते हुए चार डंडे लगाए हुए हैं और उस पर पर्दे लगे हुए हैं, ऊपर छतरी की शोभा है। श्री जी के पलंग को समय अनुसार उठाने की या फिर उसमें बिस्तर वगैरह बिछाने की जो सेवा है वो नारायण दास जी और हरिनंदन जी करते हैं। कुछ दिनों तक यही सेवा नाथा जोशी ने भी की है और मथुरा जी ने, गंगादास जी ने, परमानंद जी, श्याम जी, ये चारों, और इनके अलावा माणिक भाई भी हैं, उन्होंने भी कुछ समय तक ये सेवा की। ये नाम मैं क्यों ले रहा हूँ, ऐसे नाम आगे भी आएंगे, पर अभी के प्रसंग से केवल मुख्य बात ये समझना चाहिए कि देखिए, सेवा भले ही देखने में छोटी दिख रही है या बड़ी दिख रही है, मायने नहीं रखता। हम किस भाव से कर रहे हैं ये मायने रखता। एक ही सेवा के लिए इतने सारे सुंदर साथ की क्या आवश्यकता होगी, ऐसा सोचते होंगे, पर उन सुंदर साथ में वो भावना नहीं है। हमारे यहाँ क्या होता है कि जैसे एक गांव की कहानी मैंने सुनाई थी आप सबको किसी दिन, कि गांव में एक तालाब बनाया गया और कहा गया कि इसमें तो दूध भरना है, अर्थात ऐसा दूध का तालाब कहीं पर भी नहीं है, हमें हमारे गांव में दूध का तालाब बनाना है। तालाब खोद लिया गया, प्लास्टर वगैरह किया गया और एक दिन निश्चित किया गया कि कल सुबह सूर्योदय से पहले सब लोग अपने अपने घर से एक एक लीटर दूध लाकर इस तालाब में डालेंगे। एक व्यक्ति ने सोचा कि इतने सारे लोग तो दूध लेकर के आ रहे हैं, मैं पानी डाल दूंगा तो क्या ही हो जाएगा।
अगले दिन सुबह देखा तो वो पूरा तालाब ही दूध की जगह पे पानी का हो गया था। क्यों? क्योंकि सब ऐसा ही सोचते थे कि मैं नहीं करूंगा तो क्या हो जाएगा। हम भी ऐसा ही सोचते हैं कि अरे ये तो उनका काम है, ये तो उनकी सेवा है, ये कहीं ठप्पा थोड़ी लगाया हुआ है। जागनी के संदर्भ में भी हम ऐसा ही सोचते हैं कि प्रचार प्रसार की सेवा इनकी है। यदि कहीं धन की सेवा की बात आती है तो हम सोचते हैं कि अच्छा धन की सेवा देने का काम तो इनका है। कई बार जैसे मान लीजिए कि sarsawa में किसी सेवा की आवश्यकता पड़ी तो हमारे मन में सबसे पहले ये भाव आता है कि ये काम तो चौहान जी का है। सोचते हैं कि नहीं सोचते? जबकि वास्तविकता क्या है, वो भी एक सुंदर साथ हैं, भले ही किसी विशेष पद में है, वो अपने भाव से सेवा कर रहे हैं, पर हमारा कुछ कर्तव्य बनता है कि नहीं बनता है। जैसे ज्ञानपीठ का प्रांगण इतना बड़ा है, ठीक है, विद्यार्थी हमारे पास जितने भी हैं, विद्यार्थियों की जिम्मेदारी क्या-क्या होती है? पढ़ने की जिम्मेदारी सबसे पहले पर है, ठीक है, चार से छः घंटे की कक्षाएं होती है सामान्य रूप से। इसके अलावा सामूहिक सेवा, व्यक्तिगत सेवा और स्वाध्याय, ध्यान इत्यादि लेकर के बच्चों के पास समय का भी अभाव होता है। अब हम कई बार बाहर से आते हैं तो कमी निकालते तो हैं कि यहाँ ये कमी है, यहाँ वो कमी है, लेकिन ऐसा कब होता है? जब तक परायपन का भाव है। मैं कई बार देखता हूँ सुंदर साथ शिकायत लेकर के तो आते हैं कि ज्ञानपीठ में ये सही नहीं है, वो सही नहीं है, इस व्यवस्था में कमी है, उस व्यवस्था में कमी है। शिकायत लेकर के आने वाले और समाधान लेकर के आने वाले में दोनों में फर्क है। देखिए, यदि मिशन का कार्य आगे बढ़ाना है तो सलाह देने वाली जबान से सहयोग देने वाले हाथ का ज्यादा महत्व होगा। सलाह देने वाले दिमाग तो बहुत सारे हैं, पर सहयोग देने वाले की भावना कम है। यहाँ एक श्री जी के बिस्तर को बिछाना है, छह छह सुंदर साथ है। क्यों? उनके मन में है कि कहीं ना कहीं, क्योंकि पांच हजार की जमात है, रिझाने वाले पांच हजार, चलिए मान लीजिए कि पांच के पांच हजार यदि नहीं भी होंगे उस भाव वाले, पांच सौ तो ब्रह्म सृष्टियां हैं, यदि पांच सौ भी मान लिया जाए तब भी रिझाने वाले पांच सौ और जिसको रिझाए जा रहे वो एक, तो क्या ही मौका मिलेगा एक की सेवा करने के लिए। पूरे चौबीस घंटे का भी समय यदि रखा जाए तब भी पांच सात लोग पर्याप्त होते हैं, लेकिन सब लोग कहीं ना कहीं से बहाना खोज रहे हैं कि हमें सेवा का मौका मिले। श्री जी की बिस्तर बिछाने की सेवा में एक चद्दर के चार कोनों में से एक कोना भी पकड़ने का अवसर प्राप्त हो तब भी हमारा सौभाग्य होगा। ये उन सुंदर साथ की भावना है। जिस दिन हमें भी ये सेवा भावना आएगी उस दिन जागनी बहुत तेजी से होगी। वैसे तो हमारे समाज में जब भी हम चर्चा करते हैं मंचों से, सेवा की बहुत बड़ी महिमा वाणी में लिखी। अभी थोड़ी देर पहले हमने गायन भी सुना था, जिन सुध सेवा की नहीं, इस तरह से बहुत सारी चौपाइयां हैं, कम से कम दर्जनों चौपाइयां होंगी सेवा के संदर्भ में। और हमारे जागनी का जो आधार है, तीन आधारभूत चीजों में से एक तो सेवा है। जब हम चर्चा करते हैं सेवा की, चौपाई वाणी की लेते हैं और उदाहरण देना होता है तो कभी हम सिख पंथ का उदाहरण देते हैं, कभी हम राधा स्वामी का उदाहरण देते हैं, कभी हम किसी अन्य मत का उदाहरण देते हैं कि देखो वहां पे ऐसी सेवा होती है। क्यों? दूसरे मत का उदाहरण देना गलत नहीं है, जहां से भी अच्छी बात दिखे वहां से हमें ले लेना चाहिए। लेकिन क्या हमारे पास ऐसे उदाहरण नहीं है, या क्या हम स्वयं उदाहरण नहीं बन सकते? आज मैंने पूज्य स्वामी जी से किसी चर्चा में सुना था कि किसी स्थान में एक गुरुद्वारे का निर्माण हो रहा था, तो उस समय तत्कालीन जो प्रधानमंत्री थे वो कोई सरदार थे, सिख थे। वे आए, अपने हाथ से फावड़ा उठा करके तसले में मिट्टी डाल डाल करके उन्होंने सेवा की। आज भी, अभी मैंने शायद पाँच छः दिन पहले की एक घटना मैंने देखी फेसबुक में, किसी गुरुद्वारे का वर्णन था उसमें। वैसे तो पंजाबी भाषा में थी, मुझे पूरी तरह से बात तो समझ में नहीं आई, पर इतना पता चला कि कोई श्रद्धालु व्यक्ति वहां गया था दर्शन करने के लिए और उसके पास उसके जो जूते थे वो फटे हुए थे। वो जब अंदर से बाहर आया, अंदर दर्शन करके थोड़ा इधर उधर घूम करके शायद प्रसाद वगैरह लेकर के, तो उसकी जो जूती थी वो अच्छे से सिल करके बढ़िया से साफ करके पॉलिश करके रखी हुई थी। टोकन नंबर से पता तो चलता है कि ये मेरा नंबर है, पर उस जगह पर अपनी ही जूती को देख करके वो बंदा पहचान नहीं पाया होगा कि ये जूती मेरी है, जबकि क्योंकि उसकी तो फटी हुई थी। बाद में उसको पता चला कि यहाँ के सेवादारों ने हमारे जूती को साफ करके सिल दिया है। ये उनकी सेवा भावना है।
हम देखते हैं राधा स्वामी मत में आप जाएंगे, वहाँ जत्था बनाया होता है। मैं क्यों बता रहा हूँ ये, देखिए चौपाई हम हर वर्ष पढ़ते आए हैं, पर मुझे लगता है कि तीव्र गति से जागनी को आगे बढ़ाने के लिए हमें स्वयं को कुछ सीख करके करने की आवश्यकता है। राधा स्वामी मत में बहुत बड़ी बड़ी संस्थाएं होती हैं, बहुत बड़े बड़े केंद्र होते हैं, पर हर केंद्र में आप जाएंगे उनके कार्यक्रम में लाखों की भीड़ होती है, पर बाहर से मजदूरों को नहीं बुलाना पड़ता है कि ये सेवा करवा दीजिए। उनके स्वयं के स्वयं सेवक है। मैं बता रहा था जत्था होता है उनका, जत्था मतलब समूह। प्रत्येक गांव से एक समूह होता है, उस समूह के एक लीडर होते हैं जिनको जत्थेदार कहा जाता है। स्त्री होती है उनको जत्थेदारनी कहा जाता है। उनके अधीन कुछ श्रद्धालु होते हैं, भक्तजन जो राधा स्वामी मत से जुड़े होते हैं, अनुयायी। दिन तय किया होता है कि इस दिन इस जत्थे के लोग जाएंगे, वहां जाकर के सेवा करेंगे, अगले दिन अगले जत्थे के लोग जाएंगे। इस तरह से प्रतिदिन सेवा होती है और किसी के ऊपर बोझ भी नहीं बनता है। बोझ तो तब हो ना जब भावना की कमी हो। बोझ कब लगता है? जब परायापन हो। इसको एक दृष्टांत से समझ सकते हैं कि एक लड़की है, लगभग छह सात साल की उम्र है उसकी। उसने अपने भाई को ऐसे कमर से पकड़ करके गोदी में उठाया हुआ है और लेकर के कहीं जा रही है। किसी ने पूछा कि तुझे बोझ नहीं लगता, तुझे ये भारी नहीं लगता? तो उस लड़के ने क्या जवाब दिया पता है? कहते ये तो मेरा भाई है। इस जवाब से हम क्या समझ सकते हैं? क्योंकि उस बच्ची को वह उस भाई में अपनापन है, तो वजन भी उसको नहीं लग रहा है, वो उसको उठा करके चल रही है। आप देखेंगे जिस घर में भी मान लीजिए दो बच्चे यदि आपके घर में होंगे, उनका बचपन आपने देखा होगा, तो जो बच्चा पहले आया होता है वो बाद में आए हुए बच्चे को हमेशा कोशिश करता है गोद में लेकर घूमने की, उसको वजन नहीं लगता अपनेपन के कारण। इसी तरह से किसी के ऊपर बोझ नहीं होता क्योंकि उन सब में अपनापन है। मैंने सुना, कभी गया तो नहीं हूँ मैं, लेकिन व्यास जो है हरियाणा में या शायद पंजाब में है, जो सबसे बड़ा व्यास है, वहाँ प्रतिदिन लाखों लोग एक साथ खाना खा सकते हैं, इतनी व्यवस्था है, लेकिन फिर भी कोई कमी नहीं है सेवा में। क्यों? इसी तरह से मैं एक बार दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर में गया हुआ था, वहाँ की व्यवस्था पर भी मेरी नज़र थी। मैंने किसी से पूछा कि आप यहाँ पर जो सेवा करते हैं, आपको मासिक कितना वेतन दिया जाता है? क्योंकि हमारे यहाँ जैसे मान लीजिए गौशाला में सेवा करते हैं उनको वेतन दिया जाता है, या जहाँ जहाँ भी जो जो भी सेवा करते हैं सबको कुछ ना कुछ देना पड़ता है, आवश्यकता भी है। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं देना चाहिए, पर मैंने उत्सुकतावश पूछ लिया तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम वेतन नहीं लेते, हम तो साल में एक महीने की छुट्टी निकाल के आते हैं। हम सब गृहस्थी हैं, ग्यारह महीने हम अपने लिए कमाई करते हैं, एक महीने की छुट्टी लेकर के आए हुए हैं। जैसे इस महीने ये वाला समूह अभी जो सेवा में लगा हुआ है, इस महीने की सेवा है, अगले महीने हमारे जाने से पहले कोई और आ जाएगा, हम उनको सेवा हैंडओवर करके चले जाएंगे, फिर एक महीना वो करेंगे, फिर दूसरी टीम आएगी। इस तरह से पूरा साल। इतना बड़ा है अक्षरधाम। ऐसे ज्ञानपीठ का जो एरिया है ऐसे कम से कम दर्जनों एरिया में होंगे, कई मतलब हजारों एकड़ में शायद फैला होगा वो, और उसको निशुल्क संभाल रहे हैं, किसी से वो किसी को पैसा नहीं दिया जा रहा है, सब अपने अपने तरफ से सेवा कर रहे हैं। तो सब देख रहे हैं। हमारे ज्ञानपीठ में भी यदि हम चाहें तो कोई चाहे बौद्धिक सेवा करे, कोई चाहे तो आर्थिक सेवा करे, कोई चाहे तो शारीरिक सेवा करे। यदि इच्छा है तो कमी नहीं है। एक कहावत कही जाती है कि जहाँ इच्छा है वहाँ उपाय है। Where there is will there is a way. जहाँ इच्छा होती है वहाँ रास्ता निकल जाता है। यहाँ सुंदर साथ के मन में भी सेवा की इच्छा है। अब हजारों की संख्या में सुंदर साथ है, यदि वैसे देखा जाए तो कहीं मौका ही नहीं मिलेगा, इसलिए जहां मौका मिले वहीं हाथ डाल देते हैं कि हमें भी सेवा करने का सौभाग्य प्राप्त हो। इसी तरह से अब ये तो श्री जी के बिस्तर बिछाने की सेवा है। एक सुंदर साथ हैं छबील दास जी, जब रात्रि व्यतीत होने में दो घड़ी का समय होता है, अर्थात लगभग सवा पाँच बजे का समय है, तो श्री जी के लिए पानी लेकर के आते हैं। ऋतु के हिसाब से यदि गर्मी की ऋतु है तो ताज़ा पानी, और यदि सर्दी की ऋतु है तो गर्म पानी, जिसको गुनगुना करके उसमें लौंग इत्यादि इत्यादि डालकर लेके आते हैं। प्रातःकाल श्री जी के चरणों को दबाने की सेवा अगरदास जी और गुलजी करते हैं। और इसी तरह से रामबाई भी उसी सेवा में आते हैं। कुछ दिनों तक ये सेवा खेमदास जी ने की। देखिए, चरण दबाने की सेवा है, चार लोगों का इसमें नाम है। लगभग लगभग प्रत्येक सेवा में इस तरह से एक नहीं अनेकों सुंदर साथ के नाम हैं, केवल भाव पूरा करने के लिए। सोचते हैं कि हम हाथ भी लगा देंगे तो हमारा भाव रह जाएगा, श्री जी तक हमारा भाव पहुंच जाएगा। इसी तरह से अब सूर्योदय के समय जब आकाश में हर तरफ लालिमा फैल रही होती है तो श्री जी अपने पलंग से उठते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वो सोए हुए थे। जब हम आठों प्रहर की बीतक को सुन लेंगे तो सब हमें पता चलेगा कि श्री जी कब सोते हैं। ठीक है। अब सुबह के समय में बिहारी दास जी अंगीठी लेकर के आते हैं, क्योंकि थोड़ी थोड़ी सर्दी होती है। सर्दी की ऋतु में तो वैसे भी सर्दी है और गर्मी की ऋतु में भी सुबह के वक्त थोड़ी थोड़ी ठंडी होती है। यदि आवश्यकता होती है तो बिहारी दास जी अंगीठी लेकर के आते हैं और श्री जी को आग तपाते हैं। रतनबाई जी गुनगुने जल में रुमाल भिगो करके श्री जी को आंख पोंछने के लिए देती है। देखिए, एक एक सेवा में सुंदर साथ का ध्यान है। हमारे घर में भी कोई वीवीआईपी मेहमान आता है तो हम क्या करते हैं, सामान्य कोई यदि परिवार के सदस्य आ रहे हैं तो जैसा चल रहा है वैसा चल रहा है, हाँ कुछ अच्छा खाना बना देंगे और साफ सफाई कर लेंगे, इतना ध्यान रखा जाता है। पर जिनसे हमें बहुत अधिक लगाव है, जो हमारे बहुत ही अजीज हैं, प्रिय हैं, उनके लिए हम क्या करते हैं, एक एक चीज़ का ध्यान रखते हैं। हर चीज़ नई लगाने की कोशिश करते हैं, टूथब्रश से लेकर के बेडशीट से लेकर के हर चीज़। और कुछ भी यदि करना हो घर पे तो उनसे पूछा जाता है, उनके हिसाब से घर में चला जाता है कि उनको क्या अच्छा लगता है वो बनाएंगे, उनको क्या यदि घूमने का मन हो, घूमने की इच्छा हो तो घुमाने ले जाएंगे। उनको कोई भी समस्या हो रही हो, यदि हमारे घर में एक मच्छरदानी होगी तो हम उनको देंगे, भले ही स्वयं मच्छर से कटवाएं। ये हमारा एक लौकिक संबंध है। तो सोचिए कि श्री जी के प्रति सुंदर साथ कैसे प्रेम निभाते होंगे, क्योंकि उन्हें तो संबंध की पहचान भी है ना। तो इसी तरह से अब धनजी, ताराबाई, कन्नड़ और गंगाराम, अब सुबह का समय है, ये आते हैं और आकर के गायन करते हैं कि तीजी भूमि की जो पड़साल, ठौर बड़े दरवाजे विशाल, धनी आवत हैं उठी प्रात, बन सींचत अमृत अगाध। इसमें पूरा तीजी भूमि का वर्णन है, उठ करके आने का वर्णन है। इस गायन में सुंदर साथ आनंदित होते हैं, क्योंकि सुनने की, गाने की सेवा तो है ही, सुंदर साथ उसे सुनते हैं। अब क्योंकि सुबह का समय है, रात भर चर्चा चली है या फिर वाणी गायन चला है। यदि सर्दी का समय है तो श्री जी सुबह सुबह स्नान नहीं करते, क्योंकि यदि वैसे देखा जाए उम्र के हिसाब से तब भी सत्तर साल के आसपास की अवस्था है, तो सुबह सुबह सुंदर साथ भी स्नान करने नहीं देते। सामान्य नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के सुंदर साथ उन्हें वस्त्र पहनाते हैं। अब वस्त्र पहनाने की सेवा में प्रेमदास जी हैं, रामचंद्र जी हैं, नंदराम जी और वल्लभ जी, ये चार सुंदर साथ वस्त्र पहनाने की सेवा करते हैं। इसी तरह से प्रेमदास जी हैं, ये श्री जी का श्रृंगार कराने की सेवा करते हैं। लालबाई जी, श्री जी जो कुर्ता धारण करते हैं, आजकल तो बटन वाले कुर्ते आ गए हैं, आज भी आप काठियावाड़ की तरफ जाएंगे, कच्छ की तरफ जाएंगे तो जो पुराने लोग हैं वे कस वाला, कस मतलब जो धागा बांधने वाला होता है ना, ऐसे कस वाला कुर्ता पहनते हैं। तो लालबाई जी श्री जी के कुर्ते का, कुर्ते की कस बांधने की सेवा करते हैं। कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, वैसे देखा जाए तो श्री जी स्वयं भी बांध सकते हैं, पर सुंदर साथ के मन में है कि हमें कोई तो मौका मिले, एक भी मौके को वो छोड़ते नहीं हैं। अब सामान्य वस्त्र और सामान्य श्रृंगार करके श्री जी आगे की क्रिया के लिए उठते हैं। यहाँ एक नाम प्रमुख है महाराजा छत्रसाल जी का, पहला प्रहर है ये। और क्या कहते हैं, जब पहुंचे इत महाराज पहनावत श्रृंगार, सेवा करे स्नेह सो जान के धनी निर्धार। जब महाराजा छत्रसाल जी पहुंचते हैं तो श्री जी का श्रृंगार कराने की सेवा वो करते हैं। अब पहले प्रहर से उनका नाम आ रहा है, पूरे दिन भर हर सेवा में उनका नाम आता है, रात्रि के सातवें प्रहर तक उनका नाम आता है। तो वो श्रृंगार कराने की सेवा करते हैं। अब उस समय क्योंकि आजकल की तरह पक्के शौचालय तो होते नहीं थे, कच्चे शौचालय में भी ही जाना पड़ता था। तो वल्लभ जी हैं, जीवी, प्रेमबाई, ये शौचालय के ऊपर चंद्रवा बांधने की सेवा करते, ऊपर से कपड़े, ताकि कोई परेशानी ना हो। अब श्री जी उसके पश्चात हरिवंश जी के घर पधारते हैं। अब जब श्री जी चल रहे हैं तो पावड़ा बिछाने की सेवा करते हैं सबसे पहले लालबाई जी। श्री जी पावड़े में अपने चरण रखते हुए मस्ती भरी चाल से, जिसको बीतक में कई जगह पर लटकनी मटकनी चाल कहा है, इसका अर्थ है मस्ती में युक्त होकर के चलना। तो वो चलते हैं।
शौचालय की जो व्यवस्था करने की सेवा है, ये किसी समय घनश्याम जी करते हैं। पहले ये सेवा हरिवंश जी के पास थी और बाद में घनश्याम जी ने ये सेवा ली थी और उस सेवा को उन्होंने विशेष रूप से निभाया था, लंबे समय तक निभाया था। यहाँ एक और बात ध्यान देने वाली है कि एक ही सेवा को कुछ दिनों तक कोई सुंदर साथ करते हैं, कोई फिर कुछ दिनों के पश्चात दूसरे सुंदर साथ करते हैं। इससे क्या शिक्षा मिलती है कि सेवा अपने अहम की पुष्टि के लिए नहीं होती है। कई बार हम क्या सोचते हैं कि हमने कोई सेवा ले ली है, मान लीजिए कि ये सेवा मैं करूंगा, और यदि हमसे उसमें कोई कमी हो जाती है और हमें कहा जाए कि नहीं आप ये सेवा छोड़ दीजिए, ये सेवा किसी और को दे देते हैं, हम उसे अपनी इज्जत का सवाल बना लेते हैं। कहते हैं हम ही करेंगे, भले ही हमें करना आ रहा हो या नहीं आ रहा हो। सेवा वास्तव में कैसे होती है? सेवा आवश्यकता के हिसाब से होती है। हमारे, हमें सेवा के हिसाब से चलना होता है, हमारे हिसाब से सेवा नहीं चलानी होती है। हम कई बार क्या करते हैं कि अपना भाव दिखाने के चक्कर में जिसको भाव दिखा रहे हैं उसी को दुखी कर देते हैं। ये सेवा नहीं है। जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए कि स्वामी जी को हमें किसी के घर में बुलाना है, अपने घर में बुलाना है, हम अपने तरफ से तैयारी करेंगे क्या सोचकर, हमें जो अच्छा लगता है हम वो करेंगे। मान लीजिए कि हमने जो तैयारी की है, यदि स्वामी जी के स्वास्थ्य के हिसाब से, उनकी साधना के हिसाब से उचित नहीं होगी तो स्वामी जी उस चीज़ को स्वीकार नहीं करेंगे, और यदि नहीं करेंगे तो हमें बुरा लगेगा। फिर हम कहेंगे कि नहीं हमारा भाव है खा लीजिए, हमारा भाव है रख लीजिए। तो हम क्या करते हैं, अपने भाव के हिसाब से उनको चलाने की कोशिश करते हैं। यहाँ ऐसा नहीं हो रहा है। यहाँ जो सुंदर साथ जिस सेवा को जितने अच्छे से कर रहा है, दूसरे सुंदर साथ के मन में होता है कि भले ही कोई भी करे पर श्री जी की सेवा में किसी प्रकार की कमी नहीं होनी चाहिए। तो इस भाव से सुंदर साथ सेवा करते हैं। अब श्री जी जब भी चलते हैं खड़ाऊ पहन करके चलते हैं। खड़ाऊ पहनाने की जो सेवा है सबसे पहले नारायण दास जी ने की, कुछ दिनों तक मोहन जी ने सेवा की और उसके बाद उस सेवा को खिमाई भाई ने संभाला और उसके बाद फिर राज्य प्रसन्न होकर के वह सेवा वल्लभ दास जी को दे देते हैं। फिर उसके बाद वल्लभ दास जी उस सेवा को अकेले करने लगते हैं। लाल बाई जी श्री जी के चलने के रास्ते पर पावड़ा बिछाने की सेवा करते हैं, तो उसी सेवा को करने वाली एक बकाई भाई है, किसनी है, ये दो सुंदर साथ भी पावड़ा बिछाने की सेवा करते हैं। तो एक ही सेवा में तीन तीन चार चार लोग हैं। शिवराम भाई श्री जी के लिए लोटे में जल भरकर लाते हैं और दोनों वक्त, दोनों वक्त मतलब सुबह शाम, ये श्री जी के शौचालय जाने की तैयारी हो रही है। अब श्री जी जाते हैं, वहां पन्ना जी में ही एक पलाश का वृक्ष होता है और उस वृक्ष के नीचे हरिवंश और देवकी जी की छोटी सी कुटिया होती है, उनका छोटा सा एक निवास स्थान होता है और श्री जी वहां पर जाते हैं। देखिए पन्ना जी में जब श्री जी विराजमान हुए, बंगला जी में चर्चा हुआ करती है, श्री जी का लगभग पूरा समय वहीं बीतता है। पर क्योंकि एक स्थान अब निश्चित हो गया ना, तो इसलिए वहां आसपास के क्षेत्र में सुंदर साथ ने अपने छोटे-छोटे मकान बना लिए थे, सर्दी गर्मी वर्षा से बचने के लिए, क्योंकि खुले में तो रह नहीं सकते। तो इसलिए सब सुंदर साथ अपने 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 अपनी कुटिया बना ली और अपने अपनी कुटियों में रहते हैं। वही उनका घर भी था। बस उनकी भावना होती है कि श्री जी से हम कभी भी अलग ना हो, इसलिए दिन भर श्री जी के साथ ही होते हैं। और उनके मन में ये भी होता है कि थोड़ी देर के लिए सही श्री जी हमारे कुटिया में पधारें, तो बारी बारी से श्री जी अलग अलग सुंदर साथ के घर में जाते हैं। अब कहते हैं, करत ताते जल को बड़े माट भरे धरे, जल झारी दातोन साथ आगे धरे। अब गुनगुना जल बड़े बड़े मटकों में भरकर सुंदर साथ के लिए रखा जाता था। श्री जी की तो सेवा हो ही रही, पर सुंदर साथ के लिए भी मटके में पानी भर के रखा जाता था। और जल झारी जिसको सुराही कहा जाता है, ऐसे सुराही के साथ साथ में सुंदर साथ के लिए दातोन भी उपस्थित रहते थे। कुछ दिनों तक गुल मोहम्मद और दौलत खान ने ये सेवा की। अब धामधनी प्रतिदिन उस स्थान पर आते हैं हरिवंश जी के कुटिया में। जब श्री जी चलते हैं तो रास्ते में, क्योंकि सुबह सुबह थोड़ी थोड़ी धूप निकलनी शुरू होती है, तो शेख बदल जी हाथों में सूरजमुखी लेकर खड़े होते हैं। हमेशा ऋतु के हिसाब से सूरजमुखी फूलों को रखते हैं। सूरजमुखी फूल वैसे काफ़ी चौड़े होते हैं। वे कोशिश करते हैं शेख बदल जी कि श्री जी को उनके चेहरे पर धूप ना लगे। ये उनकी प्रेममयी भावना है।
वरना वैसे तो सुबह की धूप से कोई नुकसान तो नहीं होता है, पर केवल भावना है उनकी। इस तरह से अब जब श्री जी चलते हैं, दोनों तरफ, एक तरफ केशवदास जी हैं, एक तरफ शंकरदास जी हैं, मोरछल लेकर के खड़े होते हैं। मोरछल मतलब जैसे जो मोर पंख होते हैं उनको इकट्ठा करके मोरछल बनाया जाता है, जैसे हमने पन्ना जी में देखा होगा या मेरे विचार से यहाँ मंदिर में भी होगा, उससे हवा करते हैं। एक ये सम्मान का प्रतीक है। वैसे तो उसकी हवा से कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, पर ये सम्मान का प्रतीक है। तो मोरछल लेकर के केशवदास जी और शंकर जी खड़े रहते हैं। इसी सेवा में कभी नंदराम जी भी शामिल होते हैं। वल्लभ दास जी श्री जी के सिर पर छत्र रखने की सेवा करते हैं, छतरी लेकर के चलते हैं। अब हरबंस जी के घर से जब श्री जी वापस लौटते हैं तो जो पावड़े बिछाए गए हैं उन्हीं पावड़ों में चलते हुए वापस जाते हैं। उन पावड़ों को अब बिछाने की सेवा, क्योंकि बदलना भी तो पड़ता है ना, छोटे छोटे पावड़े होते हैं कुछ दूरी के, जब श्री जी आगे जाते हैं तो पीछे वाले को उठा करके आगे लेके जाया जाता है। तो ये सेवा करती हैं धनबाई जी। दूसरे पावड़े को बिछाने की सेवा घनश्याम जी करते हैं। इस तरह से एक और सुंदर साथ हैं हिम्मत सिंह। हिम्मत सिंह बुंदेलखंड के ही हैं, जिनका नाम छत्रसाल जी के दरबारियों में से आता है। वे भी पावड़ा बिछाने की सेवा करते हैं। और श्री जी जब पहुंचते हैं, अब क्योंकि श्री जी के चरणों को धोना है तो श्री जी कुर्सी या पलंग पर बैठते हैं। अब बैठते समय उनका हाथ पकड़ करके बैठाने की सेवा धनबाई और राम कुंवर जी करते हैं। और सुंदर साथ अब श्री जी के चरणों को धोते हैं और उसके पश्चात सुगंधित तेल से श्री जी के चरणों की मालिश की जाती है। कभी-कभी श्री जी वहीं बैठे-बैठे दातुन इत्यादि भी करते हैं, सुंदर साथ श्री जी की मालिश कर रहे होते हैं। क्योंकि सुंदर साथ के मन में क्या भाव है, देखिए, जिस तन को माध्यम बनाकर राज्य ने हमें परम धाम की सारी नियामतें दी है, जो अपने तन की परवाह नहीं करता उनकी परवाह करना किसका कर्तव्य है? हमारा। ये सुंदर साथ का भाव है। आज मैं बार बार ये उदाहरण देता हूं, यदि अचानक लाइट चली जाए और हमें एक घंटे के लिए बिना माइक के पचास लोगों के बीच में बोलना पड़ जाए तो पता चलता है कि कितना जोर लग रहा है। उस समय तो पाँच हजार की संख्या थी, माइक की तो कल्पना कर नहीं सकते हैं ना, माइक उस समय थी नहीं। इतने सुंदर साथ के लिए मान लीजिए पाँच हजार नहीं भी होंगे, कुछ सुंदर साथ अलग अलग सेवाओं में जाते होंगे, फिर भी तीन चार हजार लोग तो होंगे। इतने सुंदर साथ को बिना माइक के चर्चा सुनाना, वो भी एक घंटे की बात नहीं है। दिन में लगभग लगभग आठ घंटे की चर्चा होती है, छः से आठ घंटे की। रात के बारह, एक, दो बजे तक भी कई बार श्री जी चर्चा करते हैं और उसके बाद भी वो सोते नहीं हैं। सुंदर सा जो वाणी गायन करते हैं, लेटे लेटे उसे सुनते रहते हैं। तो फिर ऐसे तन को जो अपनी परवाह ही नहीं करता, उसकी परवाह करना सुंदर साथ का कर्तव्य है। इसलिए कोशिश करते हैं कि ये तन वैसे तो आराम कभी लेता ही नहीं है, हम ही अपने तरफ से इन्हें आराम देने का प्रयास करें, हम ही अपने तरफ से इनकी सेवा करें, ताकि सही रह करके, स्वस्थ रह करके श्री जी हमें परम धाम के आनंद में, परम धाम के सागर के सुखों में डुबोते रहें। उस भावना से सुंदर साथ सेवा करते हैं। अब सारी नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के श्री जी यदि गर्मी की ऋतु है तो सुबह ही स्नान कर लेते हैं। स्नान करके तिलक करते हैं, केसर मिश्रित चंदन का तिलक करते हैं और उसके बाद अब श्री जी सुंदर साथ को चितवनी कराकर परम धाम दिखाने के लिए तैयार होते हैं। कहते हैं कर चितवन साथ को दिखाए। सुबह भी चितवनी कराई जाती है, शाम को भी चितवनी कराई जाती है, सुबह भी वाणी की चर्चा होती है, शाम को भी वाणी की चर्चा होती है। इस तरह से अब ये पहला प्रहर है जिसमें श्री जी ने ऋतु के हिसाब से नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के, यदि सर्दी की ऋतु होती है तो नित्य क्रिया से निवृत्त होते हैं, दातों इत्यादि करके फिर सुंदर साथ को चितवनी कराते हैं या फिर चर्चा सुनाते हैं। और यदि गर्मी की ऋतु है तो सुबह ही स्नान करके वही प्रक्रिया चलती है, क्योंकि ये तो दस वर्ष की दिनचर्या है, ऋतु के हिसाब से बदलती रहती है, कई बार प्रसंग परिस्थिति के हिसाब से बदलती रहती है। पर श्री लालदास जी ने हमें समझाने के लिए विशेष विशेष घटनाओं का वर्णन किया। ये केवल चौबीस घंटे की एक दिन की दिनचर्या नहीं बताई है ना, हमें समझाने के लिए संक्षेप में बताया ऋतु के अनुसार। अब श्री जी को पुनः श्रृंगार कराया जाता है और श्रृंगार कराने के बाद में अब क्या कहते हैं कि श्री जी ने श्री, श्री अपने ही श्रृंगार को देखने के लिए अब जब इच्छा करते हैं कि सुंदर साथ ने कैसी सेवा की, तो कहते हैं नित ल्यावे दर्पण को ए जो अगरदास। अगरदास सुंदर साथ जी हैं जो जब श्री जी पाग बांधते हैं या पाग बंधवाते हैं तो दर्पण लेकर के आते हैं ताकि उन्हें सुविधा हो। कुछ दिनों तक उद्धव जी श्री जी को तिलक लगाने की सेवा करते हैं। श्री जी ने जो पाग पहनी हुई है उसमें चंद्रिका लट, लटकी होती है और श्री जी पाग बांधने के बाद सिंहासन पर विराजमान होते हैं। अब यहाँ मैं सुंदर साथ से विशेष रूप से आग्रह करना चाहूँगा कि एक बार इस अष्ट प्रहर की बीतक को स्वयं भी पढ़ें, केवल नाम के हिसाब से नहीं, केवल जानकारी के हिसाब से नहीं। पहले आज से लगभग सात आठ वर्ष पहले तक मैं स्वयं भी इसको जानकारी मूलक समझ करके पढ़ता था और चर्चा भी करता था, लेकिन ये केवल ज्ञान परक नहीं है। अष्ट प्रहर की सेवा पूजा भाव परक है, केवल जानकारी का कोई लाभ नहीं है। आप पूरे अष्ट प्रहर की सेवा को आप याद कर लीजिए कि कौन से सुंदर साथ क्या क्या सेवा करते थे, कितने समय तक किस किस ने कौन सी सेवा की, उससे कोई लाभ होने वाला नहीं है। हाँ, एक ही प्रहर के एक किसी सुंदर साथ का भाव पकड़ करके भी यदि हमने उस भाव को समझा तब भी हमारा कल्याण हो सकता है। तो ये पहले प्रहर की सेवा है जिसमें श्री जी पूर्ण रूप से तैयार होकर के अब सुंदर साथ को परमधाम दिखाने के लिए कभी चितवनी के माध्यम से, कभी चर्चा के माध्यम से परमधाम दिखाने के लिए तैयार होते हैं। और इस तरह से तैयार होते होते दूसरा प्रहर शुरू हो जाता है। दूसरे प्रहर का समय है नौ से बारह बजे का, सुबह के नौ से बारह का समय है। अब क्योंकि श्री जी पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं, सारे सुंदर साथ सेवा कर चुके हैं, अब सेवा करने की बारी है श्री जी की। श्री जी कैसे सेवा करेंगे? वाणी चर्चा सुना करके, परमधाम दिखा करके। तो अब श्री जी की चर्चा की तैयारी चल रही है। श्री जी जिस पलंग पर विराजमान होते हैं उनके दोनों तरफ, एक तरफ लालदास जी विराजमान है, एक तरफ केशवदास जी। लालदास जी कुरान और हदीस को अपने साथ रखते हैं, आवश्यकता के अनुसार खोल के पढ़ते हैं, और केशवदास जी भागवत आदि को रख करके पढ़ करके श्री जी को रिझाते हैं। धामधनी जब चर्चा करते हैं, जब परमधाम की बात करते हैं, तो निशानियों के रूप में, प्रमाण के रूप में उन ग्रंथों को पढ़ करके सुनाया जाता है। उसमें एक सुंदर साथ है, उनका नाम है जयंती काका। उनके पास एक संदूक रहती है, संदूक मतलब बक्सा। उस बाकस में सभी धर्म ग्रंथों को वो रखते हैं, यहाँ तक कि रेहल भी रखते हैं। और जब आवश्यकता होती है सुबह चर्चा से पहले वो सारी आवश्यकताएं पूरी करते हैं। कभी-कभी क्योंकि पन्ना जी की जो धरती है काफी पथरीली है, गर्मी के समय में बहुत उमस होता है ह्यूमिडिटी के कारण, और शरीर चिपचिपाहट, शरीर में चिपचिपाहट के कारण कई बार खुजली शुरू होती है। अब चर्चा करते करते क्या होगा, हाथ पीछे चला जाएगा, पीठ की तरफ तो जाता नहीं है। सुंदर साथ इतना भी कष्ट सहन नहीं कर सकते। तो एक सुंदर साथ है, उनका नाम है वनमाली दास। ये बढ़ई का काम किया करते थे। तो उन्होंने क्या किया, लकड़ी का पंजा बना दिया। आजकल आप बाजार में जाते हैं तो प्लास्टिक के पंजे आते हैं ना पीठ खुजाने के लिए, वैसे ही उन्होंने बनमाली दास जी ने लकड़ी का पंजा बना करके लाके रख दिया है। जब आवश्यकता पड़ती है श्री जी उसका प्रयोग कर लेते हैं। और अब चर्चा शुरू होती है। जब श्री जी चर्चा करते हैं, एक सुंदर साथ है मुरलीधर जी। चाहे सुबह की चर्चा का समय है, चाहे शाम की चर्चा का समय है, हमारा तो ध्यान चर्चा के समय में किस किस में जाता है? सबसे पहले घड़ी में, हर पंद्रह बीस मिनट में हमें देखना पड़ता है, और बोलने वाले को तो ज़्यादा देखना पड़ता है, क्योंकि यदि ध्यान नहीं दिया और पाँच सात मिनट आगे पीछे हो गए तो सुंदर साथ के चेहरे में पता चलना शुरू हो जाता है कि कुछ तो हुआ है। ठीक है, कुछ तो हुआ है। पर मुरलीधर एक ऐसे सुंदर साथ हैं जो श्री जी के नेत्रों में नेत्र डाल करके एक टक मूर्ति की तरह बैठे रहते हैं। देखने वाले को पता ही नहीं चलता कि ये शरीर से तो पता चल जाता है, पर ये पता ही नहीं चलता कि ये शुद्ध है कि बेसुध में है। आंख भी एक पलक भी वो नहीं झपकते और पूरी चर्चा वो ऐसे ही सुनते हैं। कहते हैं सन्मुख श्रवणा देत हैं मुरलीधर बनाए, ना आसन नेत्र डगा वहीं रहे दृष्टि दृष्ट जुड़ाए। श्री जी के नजरों में नजर डाल करके वो चर्चा सुनते हैं। अब वर्णन भी तो करने वाले वैसे ही है ना, कैसे वर्णन करते हैं? कहते हैं दिल दरियाव खुलत है कई लहरा उठत तरंग, श्रवणा देत जो साथ जी कई उपजत अंग उमंग। श्री जी के हृदय में ज्ञान का अनंत सागर है। जब उस अनंत सागर की लहरें बाहर दिखाई पड़ना शुरू होती हैं तो सुंदर साथ उसके आनंद में डूब जाते हैं। कई लहरें सुखधाम के वर्णन होत रसाल, अत्यंत मधुर वर्णन श्री जी करते हैं। और उस समय महाराजा छत्रसाल जी भी कई बार चर्चा सुनने के लिए आते हैं। मैं महाराजा छत्रसाल जी की बात को यहाँ क्यों हाईलाइट कर रहा हूँ पता है? लालदास जी ने तो हाईलाइट किया ही है, मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि हम जैसे सुंदर साथ को सबक मिले कि समय नहीं मिलता। देखिए महाराजा छत्रसाल जी शत्रु सेना से लड़ाई भी कर रहे हैं, अपने राज्य को भी देखना है, परिवार भी हमसे तो बड़ा ही था, तीन पत्नियां थी है ना, लौकिक दृष्टि से देखा जाए उन्हें भी संभालना है, बच्चों को भी संभालना है, राज्य भी संभालना है, सेवा भी संभालनी है, दुश्मन आक्रमण न कर दे उसका भी ध्यान रखना है, और इतना होने के बावजूद भी हर प्रहर की सेवा में वो शामिल हैं। तो हम कैसे कह सकते हैं कि समय नहीं मिलता है? हम निकालना नहीं चाहते। छत्रसाल जी जब राजा होने के बावजूद, इतनी जिम्मेदारी होने के बावजूद निकाल सकते, तो हम क्यों नहीं निकाल सकते? इसलिए मैं छत्रसाल जी के प्रसंग को बार-बार वर्णित कर रहा हूँ, हाईलाइट कर रहा हूँ। अब श्री जी जब चर्चा करते हैं, शास्त्रों की साखियाँ देख करके, साक्षियाँ प्रमाण देख करके, भागवत के वचनों से समझाते हैं, भागवत के 40 प्रश्नों को खोलते हैं, क्योंकि 10 वर्ष की लीला है ना, तो हर दिन एक ही चर्चा तो नहीं करेंगे। कभी किसी शास्त्र पर चर्चा होती है, कभी किसी शास्त्र पर, कभी भागवत की सामान्य रूप से चर्चा होती है, कभी प्रश्न उत्तरी करते हैं, भागवत के 40 प्रश्नों के रहस्यों को खोलते हैं, कभी कीर्तन पर चर्चा होती है। तो इस तरह से अनेक विषय में चर्चा करते हैं। चर्चा चित्त दे होत है, श्रवणा देत सब साथ। श्री जी भी पूर्ण चित्त से, पूर्ण मनोयोग के साथ चर्चा करते हैं और सुंदर साथ भी उनका श्रवण करते हैं। कभी ब्रज की लीला सुनाते हैं, कभी रास की लीला सुनाते हैं और कहते हैं मीठी रसना रस भरी, अत सुंदर है तौल, चैन होते है चित्त को, कोई नाही ए सुख बोल। श्री जी के द्वारा चर्चा हो रही है और सुंदर साथ उसका आनंद ले रहे हैं, तो उसमें जो आनंद आ रहा है उसकी तुलना में दुनिया में और कोई सुख ही नहीं है, उसका वर्णन भला कहाँ तक किया जाए। अब उसी चर्चा में श्री जी क्या करते हैं, धाम धनी निज धाम को और न दाता होए। क्या कह रहे हैं श्री लालदास जी कि यहाँ जो चर्चा हो रही है उस चर्चा में धामधनी का वर्णन होता है, और धामधनी का वर्णन कौन कर सकता है? साक्षात धामधनी, उनके अलावा और कोई कर नहीं सकता। और लेने वाले भी कौन ले सकते हैं? ये लेने वाले साथ हैं और न समझे सोए। ब्रह्म सृष्टियों के अतिरिक्त परम धाम की उस प्रेम लीला के वर्णन को कोई सुन भी नहीं सकता। अब श्री जी कई बार ये भी बताते हैं कि सुख बतावत धाम को, दुख बतावत खेल। परम धाम में सुख है और यहाँ पर दुख है, इस दुख से हमें जागृत होना है। हमें पता तो है, कभी-कभी हम जब संसार से परेशान होते हैं तो राज्य से प्रार्थना भी करते हैं कि राज्य इस दुख रूपी खेल से हमें ले जाइए, पिया जी धनी जी खेल को बस करो। पर जैसे ही वो दुख चला जाता है, परिस्थिति सामान्य होती है, तो हमें वही खेल फिर अच्छा लगने लगता है। पर श्री जी बता रहे हैं कि परम धाम में सुख है और ये संसार दुख है। अब युक्ति पूर्वक सुंदर साथ को जगाने के लिए ब्रज रास और ये तीसरे तकरार का वर्णन सुनाते हैं और कहते हैं, तुम ना ही इन खेल के याद करो निज धाम। तुम इस संसार के नहीं हो, तुम परम धाम के हो, उस परम धाम को तुम याद करो। इसी तरह से ब्रज की रास की लीला के साथ में मोहम्मद साहब की लीला का कभी वर्णन करते हैं, कभी देवचंद्र जी के तन से होने वाली लीला का वर्णन करते हैं, कभी छठे दिन की लीला के विषय में बताते हैं, कभी कतेव पक्ष को लेकर के सातों निशान के विषय में समझाते हैं, कभी चार वसीयतनामे के विषय में बताया जाता है। इस तरह से विभिन्न प्रसंगों में श्री जी चर्चा करके समझाते हैं। और श्री जी जब चर्चा करते हैं तो क्या कहते हैं, इन चर्चा में बोलन की काहू न रहे मजाल, भानने को ठाड़ा रहे सोई करत दज्जाल। जब स्वयं अक्षरातीत अपनी चर्चा के द्वारा परम धाम का वर्णन करते हैं, सुंदर साथ को जगाते हैं, तो उस समय सब सुंदर साथ आनंद में इतना डूब जाते हैं कि किसी के पास भी बोलने की सामर्थ्य नहीं रहती। हाँ, और यदि कोई किसी दिन किसी कारण से चर्चा में बाधा डालने का प्रयास भी करता है तो वह दज्जाल का स्वरूप होता है। और कहते हैं कि श्री महामती कहे, ए साथ जी सुनियो चित दे तुम, अब आरोगन के वखत का हुआ है हुक्म। अब आरोगने का समय हो रहा है, भोजन का समय हो रहा है, तो उस समय का वर्णन आगे करने जा रहे हैं। अब कल की चर्चा में हम आने वाले तीसरे चौथे या जितने भी प्रहर हम कर सकते हैं कल के डेढ़ घंटे की अवधि में उस चर्चा को सुनेंगे। मुझे लगता है कि सुंदर साथ सेवा के भाव को समझते गए हैं। सुनते तो हम हर वर्ष हैं, पर इसे आत्मसात करके यदि हम सेवा के मार्ग पे स्वयं आगे बढ़ें तभी इसका सुनना सफल होगा। छोटी सी सेवा में भी, जैसे जो स्थान जागरूक जागरूक होते हैं ना, विचारशील या विवेकशील होते हैं, आप ऐसे देशों में जाएंगे, उनके शहरों को देखेंगे, वहाँ एक छोटे से कागज़ का टुकड़ा भी ज़मीन पे आपको नहीं मिलता है। और यदि कहीं गलती से गिरा हुआ दिखेगा तो जो व्यक्ति देखेगा उसको उठा करके डाल देगा, ताकि उसके मन में ये होता है कि हमारे शहर की जो इज्जत है या हमारे देश की इज्जत हमारी इज्जत है। यदि कोई विदेशी आएगा और हमारे देश में इस तरह से कूड़ा करकट देखेगा तो हमारी बेइज्जती हो जाएगी।
ज्ञानपीठ में भी यदि किसी प्रकार की ऐसी सेवा दिख रही है, कोई कमी दिख रही है, तो ये मत समझिए कि ज्ञानपीठ जो अंदर रहते हैं तीस चालीस पचास लोग केवल उनका है, ये आप सबका है। आप सबके सहयोग से इसका निर्माण भी हुआ है, आप सबके सहयोग से इसका भरण पोषण भी हो रहा है और आप ही सबके सहयोग से जागने का कार्य भी आगे होने वाला है। जब हमारे ही सहयोग से हो रहा है तो हम इसको अपना क्यों नहीं मान रहे हैं? ये हम सबका है, इसकी कमी भी हमारी कमी है, इसकी अच्छाई हमारी अच्छाई है, इसकी अच्छाई को भी हम अपनाएं और इसकी कमी को भी हम अपना मान करके, अपनी कमी मान करके हटाने के लिए अपना प्रयास करें। जब भी सेवा के लिए आह्वान किया जाए, पहले बात तो ये है कि आह्वान करने की आवश्यकता भी ना पड़े, और यदि फिर भी आह्वान की जाती है तो आकर के प्रत्यक्ष रूप से सेवा में अपना योगदान दें। भले ही कोई आर्थिक सेवा कर सके या ना सके, शारीरिक सेवा तो कर ही सकते हैं। जो शारीरिक नहीं कर सकते वो आर्थिक कर सकते हैं, और जो दोनों नहीं कर सकते, यदि अक्षम हैं तो कम से कम दूसरे लोगों को प्रेरित करने की सेवा तो कर ही सकते हैं। यदि ऐसा भी करते हैं तब भी हम सब मिल करके बूंद बूंद से घड़ा भर करके जागनी कार्य बहुत तेजी से कर पाएंगे, ब्रह्मवाणी को बहुत तेजी से जन जन तक पहुंच पाएंगे। बस इतना ही कहते हुए अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। श्री महामत कहे ए साथ जी, सुनियो चित दे तुम, अब आरोगन के वखत का हुआ है हुक्म, हुआ है हुक्म। बोले श्री प्राणनाथ, बोले श्री सदगुरु महाराज।